नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आ, हम जो पर्यावरण अध्ययन की जो सीरीज़ शुरू कर रहे हैं उसमें मेनली देख सकते हैं आप लोग हमारा जो ये वीडियो है वो Uttar Pradesh sub inspector exam के लिए, SUPERTET के लिए, CTET के लिए, यूपी टेट, उत्तर प्रदेश पीसीएस में जो आरओ और ARO की जो 2016 की परीक्षा का होने को है उसके लिए हमारा ये वीडियो जो है यूजफुल रहेगा। तो जो हमारा पर्यावरण अध्ययन है उसमें हम कुछ संवैधानिक प्रावधान देखेंगे, संविधान में हमारे पर्यावरण को लेकर क्या प्रावधान है, क्या-क्या किए गए हैं। तो देखिए 1976 में, 1976 में जब हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें आप देख सकते हैं कि बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें दो आर्टिकल, एक आर्टिकल जो है आर्टिकल नंबर अड़तालीस, अड़तालीस ए को नीति निर्देशक तत्वों में जोड़ा गया और दूसरा जो हमारा आर्टिकल नंबर इक्यावन ए का, इक्यावन ए का जी, इसको हमें मूल कर्तव्यों में जोड़ा गया था। अब इन दोनों आर्टिकलों के प्रावधान को थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। जो 1976 में हमारे संविधान में नीति निर्देशक तत्व और क्या नाम है कि मौलिक कर्तव्यों में जोड़ा गया था। आप लोग ध्यान रखिएगा, ये मौलिक कर्तव्य का आर्टिकल है, मौलिक कर्तव्य का यानी कि फंडामेंटल ड्यूटी का कर्तव्य का है, और दूसरा ये है नीति निर्देशक तत्व का, नीति निर्देशक तत्व का, नीति निर्देशक, निर्देशक तत्व। तो इसको ध्यान में रखना है। अब हम आगे चलते हैं, आगे हम चलेंगे तो देखेंगे इन आर्टिकल में हमारा प्रावधान क्या था संविधान को लेके। इन आर्टिकल में हमारा प्रावधान क्या था संविधान को लेके। तो देखिए आर्टिकल नंबर 48 का ए, आर्टिकल नंबर 48 ए में हमारा जो प्रावधान था पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य एवं वन्य जीवों की सुरक्षा। अब इसमें क्या था, इसमें बोला गया था बयालीसवां संशोधन 1976 में हमें ये बताया गया या फिर ये प्रावधान किया गया संविधान में कि राज्य, राज्य यानी कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार या फिर लोकल गवर्नमेंट या म्यूनिसिपैलिटी, ग्राम सभा, जो भी मतलब इंडिया में एक गवर्निंग बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन, कुछ भी ले सकते हैं जो एक क्षेत्र को गवर्न कर रही है, तो ये एक प्रावधान करेगी। प्रावधान क्या करेगी, पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन, मतलब पर्यावरण का संरक्षण करेगी, संवर्धन करेगी तथा वन्य जीवों की सुरक्षा करेगी। ये हमारा नीति निर्देशक तत्व में, नीति निर्देशक, निर्दे-, निर्देशक तत्वों में इसे शामिल किया गया था। तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा, 48 का ए। एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ, इसमें प्रावधान क्या है, पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य जीवों की सुरक्षा। उसके बाद जो हमारा मौलिक कर्तव्य का जो आर्टिकल नंबर इक्यावन ए, ए का जो जी वाला पार्ट है, अब इसको ध्यान रखिएगा, इसमें क्या प्रावधान है? प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और अन्य वन्य जीव हैं, रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। आप लोग एक बार फिर से ध्यान सुन लीजिए, प्राकृतिक पर्यावरण के जिसके अंतर्गत, प्राकृतिक पर्यावरण जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव की रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। ये हमारा है, ये हमारे मौलिक कर्तव्य में ये है। इन दोनों को आप लोगों को ध्यान रखना है। मौलिक कर्तव्य कर्तव्य में कर्तव्य में है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद थोड़ा सा हम आप लोगों को ये बता देते हैं कि जो मौलिक कर्तव्य है ये स्वर्ण सिंह कमेटी, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। स्वर्ण सिंह कमेटी, स्वर्ण सिंह कमेटी के, स्वर्ण सिंह कमेटी कमेटी के रिकमेंडेशन पे इसको जोड़ा गया था मौलिक कर्तव्य को, और इसमें का बयालीसवां संशोधन के तहत इसको जोड़ा गया था। बयालीसवां संशोधन बयालीसवां संशोधन 1976 में 1976 में जोड़ा गया था। तो इसमें दो तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि निम्नलिखित में से किस सन में, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित लिखित में से में से किस सन में सन में पर्यावरण का प्रावधान हमारे संविधान में किया गया था। आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किस सन में पर्यावरण का प्रावधान हमारे संविधान में किया गया था। तो एक आपका देख लीजिए क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, चार ऑप्शन दे देगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, एक बार उन्नीस सौ उनचास में जब हमारा संविधान इम्प्लीमेंट हुआ था, एक दे देगा उन्नीस सौ छिहत्तर में, एक दे देगा दो हज़ार दो में। तो अगर हमें मालूम रहेगा, अगर हम इस वीडियो को देखे रहेंगे तो हम बताएंगे कि 1976 के बयालीसवें संशोधन में संविधान का संविधान में पर्यावरण का प्रावधान किया गया था। उसके बाद हम आगे चलते हैं। तो आप संविधान के दोनों आर्टिकलों को और उस किसके तहत इनको संशोधन किया गया था, किस एक्ट के अधिनियम के तहत या फिर एक्ट के तहत, उसको आप देख सकते हैं, जिसमें लिखा है पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन्य एवं वन्य जीवों की रक्षा, ये राज्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब राज्य के अंदर आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूँ। उसके बाद जो मौलिक कर्तव्य में आप लोग देख सकते हैं प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन्य झील, नदी, वन्य जीव तथा की, की रक्षा करें, उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। तो दोस्तों ये था हमारा संविधान में पर्यावरण का प्रावधान। हम उसके बाद इसके अंतर्गत, इस प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार, राज्य सरकारों ने क्या क्या पॉलिसी बनाई है, कैसे कैसे पॉलिसी बनाई है, इसका हम अध्ययन करेंगे हम अपने अगले वाले पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।